फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ use of excess multivitamins. Generally क्या है कि मैंने देखा है कि आजकल ऑनलाइन चूँकि सारे मल्टीविटामिन्स, कैल्शियम, बहुत सारे प्रोडक्ट्स अवेलेबल हैं। बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट्स हैं बाहर चाइना से, you know Thailand से इंपोर्ट होते हैं और चूँकि इनमें मार्जिन थोड़ा ज़्यादा होता है तो काफ़ी हैवी डिस्काउंट दिखता है इनको अमेजोन पे, फ्लिपकार्ट पे। और जनरली बिना वेटनरियन के कंसल्टेशन के लोग ये परचेज करते हैं और अपने डॉग को देते हैं। वो ये नहीं समझ पाते कि हर चीज़ की लिमिट होती है और excess of multivitamin and calcium supplements जो भी होती है बॉडी को ज़रूरत नहीं है, अगर उससे ज़्यादा दिया जाए तो भी वो नुकसान करेगा। आप कुछ चीज़ें समझ लीजिए, जो हम विटामिन्स खाते हैं उसमें दो प्रकार के होते हैं, एक फ़ैट सॉल्युबल विटामिन्स होता है, दूसरा वाटर सॉल्युबल विटामिन्स होता है। जो फैट सॉल्युबल विटामिन्स है वो बॉडी में एक्सेस होने पे अपने आप नहीं निकलता, वो लिवर में डिपॉजिट होता है और बॉडी के अदर ऑर्गन में नुकसान करता है। जो वाटर सॉल्युबल मल्टीविटामिन है वो जनरली जो एक्स्ट्रा होते हैं, हम ज़्यादा भी ले लें तो भी वो जनरली वो यूरिन के थ्रू, मोशन के थ्रू निकल जाते हैं, वो बॉडी में ज़्यादा स्टोर नहीं होते। तो आपको ये दोनों विटामिन में डिफरेंस करना समझना होगा, क्योंकि फैट सॉल्युबल विटामिन अगर एक्सेस लेते हैं तो उसके नुकसान बहुत ज़्यादा हैं। वाटर सॉल्युबल विटामिन ज़्यादा ले भी लें तो इतना नुकसान नहीं है, लेकिन उसकी भी अपनी लिमिटेशंस हैं। अब फैट सॉल्युबल विटामिन में आप देखोगे विटामिन ए है, विटामिन ई है, और you know आप वाटर सॉल्युबल विटामिन में देखोगे तो विटामिन बी कॉम्प्लेक्स है सारे, B one, B two, B six, B twelve and vitamin C है। तो अब आपको डिफ्रेंशिएट करना होगा सबसे पहले। दूसरा सप्लीमेंट्स में आता है मिनरल्स, जैसे कैल्शियम है, फास्फोरस है, विटामिन डी है, ये you know vitamin D आपका फैट सॉल्युबल विटामिन हो गया, कैल्शियम और फास्फोरस है, जिसके सप्लीमेंट जनरली डॉग को लोग काफ़ी खिलाते हैं, उनको लगता है कि सस्ता मिल रहा है, हम खरीद लें और खिलाते रहें। तो इनके काफ़ी नुकसान हो सकते हैं। सबसे पहले आप एक देख लो, जब ग्रोथ फेज होता है, जब आपका बच्चा you know एक महीने से एक साल का हो रहा होता है, तो उनको हर चीज़ की रिक्वायरमेंट ज़्यादा होती है, उसको प्रोटीन की रिक्वायरमेंट ज़्यादा होती है, तो विटामिन की रिक्वायरमेंट ज़्यादा होती है, मिनरल्स की रिक्वायरमेंट ज़्यादा होती है, क्योंकि बोन्स वगैरह बन रहे होते हैं तो कैल्शियम वो ज़्यादा कंज्यूम करता है बोन्स बनने में। तो जब वो ग्रोथ फेज है तब आप ये सारे सप्लीमेंट ज़्यादा दे सकते हैं, कोई ज़्यादा नुकसान नहीं होगा। लेकिन जब एक साल का हो जाए, उसका बॉडी ग्रोथ करना रुक जाता है, उसके जो बोन्स हैं वो ग्रोथ करना रुक जाते हैं, तो उसमें ज़्यादा कैल्शियम की ज़रूरत नहीं पड़ती, फिर ज़्यादा मल्टीविटामिन की ज़रूरत नहीं पड़ती। ऐसे में आपको बहुत ही केयरफुल रहना होगा एक्सेस मल्टीविटामिन और कैल्शियम खिलाने में। हमेशा मल्टीविटामिन एंड कैल्शियम अपने डॉक्टर के सलाह पे ही दें, अननेसेसरली you know कहीं काउंटर से परचेज करके ना दें। ये मेरा एडवाइस है आपके लिए और सारे डॉग्स ओनर के लिए। अब कुछ मैं आपको उनके नुकसान बता देता हूँ तो आपको आप एक आइडिया हो सके आपको नुकसान क्या हो सकता है। देखिए, अगर आप घर का खाना खिलाते हैं और आपका बच्चा पपी है तो उसको अलग से कैल्शियम की रिक्वायरमेंट पड़ती है। ऐसे में आप कैल्शियम सप्लीमेंट उसको ज़रूर दें, क्योंकि उसके बिना पैरों में प्रॉब्लम आ सकती है, ऑस्टियोमलेशिया की प्रॉब्लम हो सकती है। लेकिन अगर आप कम्प्लीटली डॉग फूड पे रख रहे हो, चाहे कोई भी अच्छी कंपनी का डॉग फूड रख रहे हो, पे खिला रहे हो, रख रहे हो अपने डॉग को, तो ये जो डॉग फूड्स होते हैं जनरली बैलेंस डाइट होते हैं, इसमें कैल्शियम की मात्रा, विटामिन की मात्रा मैच्योर अवस्था में होती है, जितनी आपके डॉग को जनरली रिक्वायरमेंट होता है। तो ऐसे में अगर आपका डॉग कम्प्लीटली डॉग फ़ूड पे है तो उसको ज़्यादा मल्टीविटामिन या कैल्शियम की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके डॉक्टर रिकमेंड करते हैं ज़रूरत के हिसाब से तभी आप दें, अदरवाइज वो अलग से आप ना दें। और अगर आप डॉग का फूड भी खिला रहे हो, घर का भी खाना खिला रहे हो, फिफ्टी फिफ्टी कर रहे हो, तो आप अपने हिसाब से जो आपके डॉक्टर रिकमेंड करते हैं थोड़ा कैल्शियम का सप्लीमेंट, थोड़ा मल्टीविटामिन का सप्लीमेंट्स दें, ताकि उसकी जो ज़रूरतें हैं ग्रोथ की वो पूरी हो सके। जब आपका बच्चा एडल्ट हो जाता है तो जनरली उसको कैल्शियम की रिक्वायरमेंट बहुत कम होती है और जो वो खाना खा रहा होता है उसमें वो काफ़ी कैल्शियम होता है जो उसकी बॉडी के लिए सफिशिएंट होता है। ऐसे में जो मल्टीविटामिन्स है वो भी आपको अलग से ज़्यादा देने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन मल्टीविटामिन आप एक्स्ट्रा कब दें? जब मौसम चेंज हो रहा हो, जैसे ठंड से बरसात आ रही है, बरसात you know गर्मी आ रही है, ठंड काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है, बॉडी को ज़्यादा गर्म रखने की ज़रूरत है, जब मौसम चेंज हो रहा हो या कोई भी मौसम जो स्ट्रेस पैदा करता है, ऐसे में बॉडी को कॉप करने के लिए समटाइम्स कुछ मल्टीविटामिन्स की ज़रूरत पड़ती है, जो जनरली आपके डॉक्टर सलाह दे दें, क्योंकि आप, मैं ये समझता हूँ कि हर you know pet owners अपने वेटरनरियन के पास तीन महीने से पाँच महीने के बीच में एक विजिट ज़रूर करता है। तो अगर आपके वेटरनरियन देख के आपको बताते हैं कि आपको इसकी ज़रूरत है तो अपने हिसाब से वो रिकमेंड करेंगे कौन सी चीज़ की ज़रूरत है, ताकि कोई भी चीज़ एक्स्ट्रा ना हो। दूसरी चीज़, जब आप मल्टीविटामिन यूज करते हैं तो कोशिश करें कि मल्टीविटामिन चेंज करके यूज़ करें। उसमें क्या होता है कि देखिए, एक मल्टीविटामिन में कुछ साल्ट है, दूसरे में कुछ और साल्ट है, तो ऐसे में आपको एक्सेस होने का डर कम होता है, क्योंकि मल्टीविटामिन चेंज करने से एक से दूसरे से थोड़ी सी जिस जो दूसरे वाले मल्टीविटामिन है दूसरे वाले में होगा, दूसरे वाले में नहीं हो दूसरे वाले में होगा, तो ये थोड़ा सा बैलेंस आउट हो जाएगा। तो हमेशा मल्टीविटामिन चेंज करें। अब इसके नुकसान बता दूँ मैं ज़्यादा मल्टीविटामिन के। विटामिन ए अगर आप ज़्यादा देते हो तो उसमें आप देखोगे कि नो वो ब्लड वेसल्स को हार्म करता है, जॉइंट में पेन हो सकता है, नासिया हो सकता है, वॉमिटिंग हो सकता है। विटामिन डी ज़्यादा दोगे तो भी उससे बोन्स में प्रॉब्लम आ सकती है, you know kidney stones की प्रॉब्लम आ सकती है। कैल्शियम अगर बहुत ज़्यादा आपका डॉग खा रहा है तो भी उसके बोन्स में प्रॉब्लम आ सकती है और उसको भी किडनी स्टोन्स हो सकता है। आप you know अगर विटामिन ई ज़्यादा दे रहे हो तो you know आपका ब्लड थिन, डॉग के ब्लड थिन ज़्यादा हो सकता है, ब्लड थिनिंग के कारण उसको हार्ट में इशू आ सकती है, हार्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम हो सकती है। विटामिन सी, हालांकि ये वाटर सोल्युबल विटामिन है, लेकिन इम्यूनिटी बढ़ाने के नाम पे अगर बहुत ज़्यादा खाते हो तो आपको ब्लोटिंग हो सकती है, आपके डॉग को ब्लोटिंग हो सकती है, फ्लैटुलेंस की समस्या हो सकती है, गैस काफ़ी ज़्यादा हो सकता है, एसिड रिफ्लेक्स की प्रॉब्लम हो सकती है। तो विटामिन सी भी एक्सेस में ना दें, इसकी भी अपनी एक लिमिटेशन होनी चाहिए कि आपने बीस दिन देना है, पच्चीस दिन देना है, उससे ज़्यादा नहीं देना है, क्योंकि देखिए विटामिन सी क्या करता है, इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करता है, वुंड हीलिंग वगैरह में मदद करता है। तो स्पेशल कंडीशन में जैसे घाव है उस समय उसको हील करने में मदद करेगा, उस समय आप विटामिन सी दें। मौसम चेंज कर रहा है तो आप बेशक दे सकते हैं अगर इम्यूनिटी बढ़ानी है, खास करके विंटर का सीजन है जिसमें आप देखोगे कि खांसी की प्रॉब्लम, you know कॉफ की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होती है डॉग में, तो ऐसे मौसम में आप विटामिन सी वगैरह दे सकते हो ज़्यादा पंद्रह से बीस दिन तक, ताकि बॉडी की इम्यूनिटी बढ़ाया जा सके और जो हीलिंग पावर है बॉडी की वो बढ़ सके। तो एक्सेस विटामिन सी का देना भी नुकसानदेह हो सकता है। और इन जनरल जो you know basic principle आप रखो कि मौसम चेंज हो रहा हो, कोई स्ट्रेस फैक्टर हो, आपके डॉग को कोई स्किन में प्रॉब्लम हो रहा हो, कोई लीवर में प्रॉब्लम हो रहा हो, कोई किडनी में प्रॉब्लम हो रहा हो, तभी डॉक्टर के रिकमेंडेशन से आप मल्टीविटामिन you know use करें या मिनरल सप्लीमेंट्स यूज करें। अननेसरली ओवर द काउंटर कभी भी यूज ना करें, कहीं ऐसा ना हो कि आपके डॉग को फ़ायदे की जगह नुकसान हो रहा हो और आपको पता ना चले। Thank you friends, thank you very much.